Hey students, इस ट्यूटोरियल में हम ये जो क्वेश्चन सॉल्व करने जा रहे हैं इसमें सबसे पहले आप ये देखो कि लेफ्ट साइड में बहुत ज़्यादा टर्म्स हैं और राइट साइड में कम। तो जैसे मैंने आपको बताया कि ज़्यादातर हमारे लिए आसान यही होता है कि हम जिधर ज़्यादा टर्म्स हों उधर से स्टार्ट करें। तो इसलिए इस क्वेश्चन को मैं लेफ्ट हैंड साइड से स्टार्ट करूंगा और वो मैं यहां पे क्विकली लिख लेता हूं। अब नेक्स्ट क्लियरली मुझे दिख रहा है कि मैं सीधा सीधा इन ब्रैकेट्स को ओपन कर दूं अगर, तो ये साइन कॉसेक का इनवर्स होता है, कॉस सीकेंट का इनवर्स होता है, तो एक एक टर्म कट जाएगी, सिर्फ वहां पे नंबर बच जाएगा और नंबर भी हमें चाहिए सेवन। ठीक है, तो मैं एक काम करता हूं, सिर्फ ब्रैकेट्स को खोलता हूं पहले, तो ये हो जाएगा sine square theta plus cosec square theta plus two sine theta into cosec theta, और इसको मैं नीचे लिख लेता हूं, प्लस ये हो जाएगी cos square theta plus secant square theta plus two cos theta into secant theta. अब क्लियरली मुझे दिख रहा है कि साइन और कॉसेक आपस में कट जाएंगे, कॉस और सीकेंट आपस में कट जाएंगे, लेकिन अगर कंफ्यूजन है तो एक स्टेप और लिख लो। तो मैं यहां क्विकली फिर से लिख देता हूं। और दूसरी बात, साइन स्क्वायर थीटा और कॉस स्क्वायर थीटा की वैल्यू वन होती है, तो उसको मैं पहले लिख लेता हूं। तो यहां पहले मैं लिख लेता हूं sine square theta plus cos square theta, just for the sake of clarity, plus बाकी मैं आप क्विकली लिखता हूं। तो सीकेंट थीटा को वन बाय कॉस थीटा लिख लिया और कॉसेक थीटा को वन बाय साइन थीटा लिख लिया। तो ये यहां कट गया, ये यहां कट गया और इसकी वैल्यू हो गई वन। तो ये हो गया one plus cosec square theta plus sec square theta plus two plus two हो गया मेरे पास four. So this is equal to five plus cosec square theta plus sec square theta. अब मुझे आंसर किसमें चाहिए? राइट हैंड साइड चाहिए मुझे tan और कॉट में। तो यहां मैं आइडेंटिटीज लगा लेता हूं। तो five plus cosecant square theta क्या होता है? One plus cot square theta, और सीकेंट स्क्वायर थीटा कितना होता है? One plus tan square theta. That's it. Bracket खोलोगे तो five plus one plus one seven हो गया, प्लस एक हो गया मेरे पास कॉट स्क्वायर थीटा और एक हो गया मेरे पास टेन स्क्वायर थीटा। और यही हमें प्रूव करना था। अगर ऐसे लिखना चाहते हो तो ऐसे लिख लो, seven plus Tan square theta plus cot square theta which is equal to right hand side. चाहे आंसर को यहीं छोड़ दो चाहे यहाँ छोड़ दो, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। सो, इतना इजी क्वेश्चन है, सिंपली विजुअलाइज करना है और उसके बाद इसको सॉल्व करना है। So it's time to share this video with your friends and your classmates, but only if you like. So that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.